हाँ जी, एक और बड़ी धमाकेदार अपडेट आप सभी के लिए आ गई है। यूपी का एक और बड़ा एग्जाम रद्द हो गया दोस्तों। जी हाँ, यूपी का एक और बड़ा एग्जाम रद्द हो गया है। उसमें कुछ खामियां पकड़ी गई है और उन खामियों को देखते हुए यूपी सरकार ने, जी हाँ, यूपी सरकार ने, योगी सरकार ने यह फैसला लिया है कि इन एग्जाम को रद्द कर देते हैं और दोबारा से कुछ दिनों बाद इसकी भर्ती परीक्षा हम दोबारा ले लेते हैं। और साथ में यह भी कहा है कि जो भी इस चीज के लिए जिम्मेदार है, जिन्होंने युवाओं के साथ ये गड़बड़ी की है, उनको बख्शा नहीं जाएगा और इतनी बड़ी सजा उनको दी जाएगी कि सारी जिंदगी याद रहेगा और वो इतिहास बन जाएगा कि योगी सरकार ने कुछ ऐसा किया था जिन्होंने गलत काम किए थे। देखिए क्या कुछ कहा गया है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो फटाफट से, क्योंकि भर्तियों की जानकारी यहीं पर मिलेगी आपको। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा 11 फरवरी 2024 को आयोजित समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2023 को निरस्त करने तथा आगामी 6 महीने में इसे पुनः कराने के आदेश दे दिए हैं। परीक्षा की शुचिता से खिलवाड़ करने वालों को किसी भी दशा में बख्शा नहीं जाएगा। युवाओं के दोषियों को ऐसी सजा दिलाएंगे जो नजीर बन जाएगी, नजीर बनेगी, नजीर बनेगी। जी हाँ, इतिहास बना देंगे, ऐसी सजा दे कि पूरा, पूरी दुनिया याद रखेगी और योगी ने यो के कर दिया और अटके तो यो काम कोई क्या नहीं करा देगा। तो बहुत बढ़िया डिसीजन है ये। ये परीक्षा रद्द करके जो इन मुख्यमंत्री साहब ने घोषणा करी है, योगी जी ने घोषणा करी है, तो ये आपके पेपर रद्द हो गए हैं और 6 महीने के अंदर इनको दोबारा से करवा लिया जाएगा और जिन्होंने, जो भी लोग इसके लिए जिम्मेदार हैं उनको बख्शा नहीं जाएगा। आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। कमेंट बॉक्स खुला आपका, तो फटाफट कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यदि आपको आगे भी अपडेट चाहिए तो। धन्यवाद।